मैं भारत रतना महामनाजी के चर्ण में बंदन करता हूँ कि सो वर्ष कुर्व जिस बीच को हुआने बोया था वो आज कितना बड़ा विराट ज्यान का विज्यान का प्रेरिना का एक व्रक्ष बन गया है लेकिन सो साल पहले महामनाजी के इस कारे को देखें तो पता चलता है कि दिरिवरश्टा किसको कहते हैं विजनरी किसको कहते हैं गुलामी के उस कालखंड में रास्त्र के भावी सपनों को रदस्थ करना और थिर्फ यह देश कैसा हो आजाद हिंदुस्तान का रूपरंग क्या हो इस रख सपने नहीं लेकिन उन सपनों को पूरा करने के लिए सबसे प्राथमिक आवश्यक्ता क्या हो सकती है और वो है उन सपनों को साकार करें ऐसे ही मानव समुदाय को तयार करना ऐसे सामर्थवां ऐसे समर्पित मानवा की सुनुखला सिख्षा और संस्कार के माज़्यम से ही हो सकती है और उस बात की पूर्ती को लेकर करने के लिए महा मनाजी ने ये विश्वत विज्याले का सपना देगी महा मनाजी उन महापुरुशों को तयार करना चाहते थे है कि वे भारत की महान परंपराओं को संजोय हुए राष्ट को दिनबान में भारत की आजादी के लिए योग्य सामर्त के साथ खड़े रहे और ज्ञान के अधिस्टान पर खड़े रहे संस्कारों की सरिता को लेकर के आगे बड़े ये सपना महा मनाजी ने देखा था